विज्ञापन में खुद को बिहार सीएम पद का उम्मीदवार बताकर सुर्खियों में आई पुष्पम प्रिया फिर से सुर्खियों में है। अब उनके सगे चाचा अजय चौधरी ने उनकी दिमागी हालत पर सवाल उठा दिए हैं। आप खुद सुनिए उनके चाचा अजय चौधरी ने क्या कहा।
मानसिक दिवालियेपन के अतिरिक्त तो हम नहीं कर सकते हैं। आज उन्होंने मेरे, मैं अपने भाई का ही इंटरव्यू देखा हूँ, आप लोग भी सुने हुएगा। उन्होंने कहा कि मैं कांग्रेस में था। तो बतलाइए, जब आप कांग्रेस में थे, कांग्रेस में दुर्दिनों में कांग्रेस में थे और नीतीश बाबू ने आ, ला करके आपको एमएलसी सीधे बना दिया। उन्होंने ही कहा, मैं नहीं कह रहा हूँ। तो जब सीधे आपको उन्होंने एमएलसी बना दिया और उस व्यक्ति को चैलेंज करने की सोच रहे हैं, कितने लोग आपके साथ रहेंगे ये आने वाले दिन बतलाएगा।
अजय चौधरी खुद को मुख्यमंत्री पद उम्मीदवार बताने वाली पुष्पम प्रिया के चाचा हैं। जब पुष्पम प्रिया ने खुद को बिहार का CM candidate बताया तो उनके पिता विनोद चौधरी ने भी उनका समर्थन किया था। पुष्पम प्रिया को भले ही पिता का साथ मिल गया हो, लेकिन चाचा ने साफ हाथ खड़े कर दिए हैं। उन्होंने कहा है कि Nitish Kumar जब आते थे तो उनके यहाँ ही रहते थे।
उन्नीस सौ चौरानवे में Nitish Kumar ने स्वतंत्र रूप से अपना जनाधार या अपना अस्तित्व अपने अपने आप को बिहार में एक नेता के रूप में प्रस्तुत किए और मेरे पिता उनके क्षमता को देख करके उनके साथ हुए और बिहार को जंगल राज से मुक्ति दिलाने के लिए प्रयास किए। और उसी प्रयास में हम लोगों का धीरे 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 हम लोगों की जो सोच है कथनी करनी एक, उसी तरह से Nitish Kumar की सोच है कथनी करनी एक, इसी सोच के तहत हम लोग एक होते हो गए। और यह स्थिति हो गई कि Nitish Kumar जब उन दिनों में जब आते थे तो वे इसी रूम में रहा करते थे। तो हमारा तो वो संबंध है, यही रूम है जहाँ पर आप बैठ करके मुझे आ, मेरा इंटरव्यू ले रहे हैं, इसी रूम में Nitish Kumar जी रहते थे। तो हम लोग का तो वो संबंध है।
चाचा अजय चौधरी ने कहा कि दोहरा चरित्र नहीं चलेगा, एक स्टैंड रखना होगा, पार्टी उन पर कार्रवाई करेगी।
दोहरा चरित्र नहीं चलने वाला है, एक स्टैंड रखना पड़ेगा। अगर बेटी ने पार्टी बना लिया, आप बेटी को आशीर्वाद दे रहे हैं, तो, तो आप उस पार्टी में चले गए, तो अब JDU में कहाँ से रह गए आप? जब आप दूसरे दल की सदस्यता ले लिए तो आप इस दल में कहाँ रह गए? तो यह कहना कि मैं उसके साथ भी हूं और JDU में, ये चलने वाला है, कितना दिन चलेगा?
JDU कार्रवाई करेगी?
निश्चित रूप से ना, पहले उसके पार्टी को तो अस्तित्व में आने दीजिए। अभी तक तो वो पार्टी में अस्तित्व में नहीं आया है।
आने दीजिए, सदस्यता लेंगे, हटा देंगे।
चाचा अजय चौधरी ने कहा कि मेरी भतीजी बहुत भोली है, उसका दुरुपयोग हो रहा है।
हम, मैं एज ए नेता या एज चाचा भतीजा, जो मैं अपनी भतीजी को बहुत अच्छी तरह से जानता हूँ, बहुत भोली है।
दोनों दोनों।
लोग कोई ना कोई उसका दुरुपयोग कर रही है, उसके पीछे दूसरे आदमी लगे हुए हैं, दूसरे व्यक्ति जो हैं जो इतने पैसे खर्च करके इस तरह से बिना मतलब का हंगामा करने का एक आधार दे दिया और मीडिया को एक मसाला दे दिया। उसके अतिरिक्त जमीन पर राजनीतिक रूप से कोई बात नहीं है।
कौन है उनके पीछे?
ये हम नहीं कह सकते हैं, ये मुझे पता नहीं है। और मेरा उस भाई साहब से क्या कितना संबंध है यह कोई छिपी हुई बात नहीं है, तो इसलिए मुझे वो जानकारी नहीं है। लेकिन जितना मुझे ज्ञान है उसमें तो लगता है कि उसका अपना डायरेक्ट कोई सोच नहीं हो सकता।
बिहार के दरभंगा में अजय चौधरी ने साफ शब्दों में कहा है कि ये विज्ञापन हास्यास्पद है। उन्होंने अपनी भतीजी पुष्पम प्रिया को राजनीतिक जवाब देते हुए कहा कि बिहार में अगले पंद्रह सालों तक मुख्यमंत्री पोस्ट पर कोई वैकेंसी नहीं है।
यह हास्यास्पद लगता है। मैं स्तब्ध हूँ कि चीफ मिनिस्टर का कैंडिडेट जो लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स से पढ़ करके अब पढ़ने में तेज़ थी, वो आएगी और कहेगी कि हम चीफ मिनिस्टर के उम्मीदवार हो गए। तो इसका अर्थ है कि राजनीति की, की जो जो उसको बचपन से ही मिला है उसका कौ का नहीं उसका आइडिया है। चीफ मिनिस्टर इसे बनता है। और चीफ मिनिस्टर का पद का कोई वैकेंसी है क्या? आने वाले पंद्रह वर्षों तक Nitish Kumar ही बिहार की जनता चाहती है। मेरे मैं जिला अध्यक्ष के रूप में नहीं कह रहा हूँ, बिहार की जनता चाहती है कि आने वाले पंद्रह वर्षों तक भी मुख्यमंत्री के रूप में Nitish Kumar ही रहें।
खुद को Nitish Kumar का पक्का सिपाही बताते हुए अजय चौधरी ने कहा कि हम Nitish Kumar के साथ हैं। वहीं एमएलसी चुनाव में दिलीप चौधरी को पार्टी का उम्मीदवार बताते हुए अपने भाई का उन्होंने विरोध भी किया है। दरभंगा से प्रहलाद कुमार की रिपोर्ट, bihar tak.